हमारा यूनिवर्स बहुती ज्यादा बरा और मिस्टीरियस है हमारे सोलर सिस्टम में मौजूद 9 प्लैनेट्स के जैसे और भी अर्बो प्लैनेट्स इस यूनिवर्स में एक्जिस्ट करते है आज की इस वीडियो में हम साइन्टिश द्वारा खोजे गए कुछ ऐसे ही प्लैनेटरी बोडिस के बारे में बात करने जा रहे हैं जो की बहुती ज्यादा मिस्टीरियस है इस प्लैनेट को दा डाइमन प्लैनेट भी कहा जाता है ये प्लैनेट हमारी धर्ती से 40 light years दूर है इस प्लैनेट का one third हिस्सा unpolished diamond से बना हुआ है Actually इस प्लैनेट का atmosphere mostly carbon से बना हुआ है इस प्लैनेट का average temperature है 2400 degree Celsius इस प्लैनेट में अपने parent star की heat and planet के pressure के चलते यहाँ पर carbon diamond में convert हो जाता है अगर इस प्लैनेट की current value की बात करे तो इसका प्राइस है 26.9 nonillion डॉलर एक nonillion का मतलब होता है एक के पीछे 30.0 नमबर 2 HD 189733 b ये प्लैनेट आर्थ से 62 light years दूर है इस प्लैनेट का atmosphere mostly silicate atom से बना हुआ है इसलिए ये प्लैनेट हमारे आर्थ के जैसा ही blue है इस प्लैनेट में 8700 km per hour की speed से बहुत तेज हावा चलती है जो की sound की speed से साथ गुना तेज है और इस प्लैनेट में non-stop काच की बारिश होती है इस प्लैनेट का average planetary temperature है up to 900 degree Celsius इसलिए यहाँ पर silicon particles इघल के काच के रूप में बरसती है नमबर 3 CFBD-SIR 2149-0403 यह प्लैनेट CF21 के नाम से भी जाना जाता है यह प्लैनेट एक starless यानि की एक sunless planet है यह प्लैनेट 2 से 3 billion साल पुराना है यह प्लैनेट अमारी धर्ती से 130 light years दूर है यह प्लैनेट बहुती ज्यादा बढ़ा है और बहुती ज्यादा glow करता है इस प्लैनेट का मास जूपिटर से 5 से 7 गुना ज्यादा है यह प्लैनेट infrared rays और heat को directly space में generate करता है अन्डिमांडिंग thermonuclear reaction के चलते इस प्लैनेट का average planetary temperature है up to 400 degree Celsius साइन्टिस्ट का मानना है कि इस प्लैनेट में methane gas और पानी भी हो सकता है यह प्लैनेट साइन्टिस्ट के द्वारा खोजे गए सबसे dark planet है यह प्लैनेट अपने star light का सिर्फ 1% reflect करती है इसलिए यह प्लैनेट एक black hole की तरह दिखता है यह प्लैनेट बहुत ही छोटा होने के लिए इसका atmosphere कोईला और acrylic paint से भी कम light reflect करता है साइन्टिस्ट के द्वारा बनाए गए एक फियोरी के मुताबिक इस प्लैनेट में sodium और titanium oxide बहुत भारी मात्रा में है जो की light को absorb कर लेती है यह एक आग में जलने वाला बर्फ का प्लैनेट है सुनने में यह बहुत ही अजीब है कि एक बर्फ का प्लैनेट आग में कैसे जल सकता है इस प्लैनेट में जो बर्फ है वो normal बर्फ जैसा नहीं है यह एक different type का बर्फ है जिसका नाम है ice 7 जिसमें आग जल सकती है इस प्लैनेट का temperature है 439 degree Celsius इस प्लैनेट की strong gravitational force और ice 7 की strong bonding के चलते यहाँ पर पानी evaporate नहीं हो पाता और इस प्लैनेट के atmosphere में hydrogen और helium gas भी मौझूद है यह थे हमारे universe के सबसे रहस्यमाई 5 planets अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया है तो चैनल को subscribe करके bell icon जरूर प्रेस कर दीजिए क्योंकि मैं ऐसे ही interesting वीडियो और भी लाता रहूंगा थैंक्स फर वाचिंग, स्टे होम, स्टे सेफ